नमस्कार साथियों, हम हैं Mohan Parihar के साथ Mohan Parihar चैनल पर। आज हम जानेंगे दस छब्बीस छब्बीस बनाना सीखेंगे, उसकी मात्रा जानेंगे कौन कौन सी फसलों में और कब तक उसका उपयोग किया जा सकता है और मार्केट से कितना वैल्यूएबल होगा। पहले हम जानते हैं कि दस छब्बीस छब्बीस है क्या। तो दस छब्बीस छब्बीस एक तरह का संतुलित खाद है जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों मात्राएँ पाई जाती है। इसमें नाइट्रोजन की मात्रा दस प्रतिशत होती है, फास्फोरस की मात्रा छब्बीस प्रतिशत होती है और पोटास की मात्रा आपका 26 प्रतिशत होती है। इसका मतलब हुआ कि एक बैग में जो 50किलो का बैग होता है उसमें नाइट्रोजन की मात्रा पाँच के जी होती है और फास्फोरस की मात्रा तेरह के जी होती है और पोटास की मात्रा आपका तेरह के जी होती है। अगर हमको दस छब्बीस छब्बीस बनाना है तो हमको जो मात्रा, जो दो चीज़ें लगेगी उसमें लगेगा एक तो डी ए पी लगेगा आपका और दूसरे आपको लगेगा पोटास। डी ए पी में अट्ठारह परसेंट अट्ठारह छियालीस का फार्मूला होता है और इसमें नाइट्रोजन अट्ठारह परसेंट होती है, फास्फोरस छियालीस परसेंट होती है, पोटास नहीं होती है। तो पोटास के लिए हमने पोटास लिया है तो उसमें साठ प्रतिशत तक आती है। तो अब इसकी हम बात करें तो इसकी मात्रा कितनी लगेगी, तो डी ए पी की हमें मात्रा लग जाएगी अट्ठाईस के जी के लगभग लगभग और आपकी पोटास की मात्रा इक्कीस के जी लगेगी। ये दोनों मिला के उनपचास के जी इसका वज़न होता है और ये वज़न आपका एक के जी बोरी जो आएगा दस छब्बीस छब्बीस उसके बराबर पड़ेगा। दस छब्बीस छब्बीस की एक बोरी और ये गुन पचास किलो में जो पोषक तत्वों की मात्रा है वो समान है। बाकी रॉ मटेरियल मिला हुआ रहता है जो भी उसको जिसके साथ बॉन्डिंग हो जाती है अणुओं की, तो वो मॉलिक्यूल्स मिलाया जाता ताकि उसके रॉ मटेरियल के रूप में। पर इसमें केमिकल की मात्रा हम देखेंगे तो करीबन आपका तेरह, तेरह दूना छब्बीस और पाँच इकतीस के जी ही केमिकल है। बाकी आपका जो उनतीस के जी जो मटेरियल डाला गया उन्नीस के जी, वो दूसरा रॉ मटेरियल होता है जिसका कोई वो नहीं होता, मतलब फसल में कोई उपयोग नहीं होता, तो वो मटेरियल इसको रॉ मटेरियल मिलाया जाता। पर इसमें जो केमिकल है वो इकतीस के जी है। अब इसकी हम कीमत की बात करें तो क्या पड़ जाएगा, तो अगर हम देखें तो डी ए पी हमको जो अट्ठाईस किलो लग रहा है, हम ग्यारह सौ का रेट माने तो उस हिसाब से आपको ये छः सौ सोलह रुपये का पड़ जाएगा। और आप अगर पोटास की हम बात करें तो पोटास हमें इक्कीस के जी के जी के लगभग लगभग लग रहा है और ये तीन सौ छत्तीस के जी रुपये का पड़ जाएगा। तो ये दोनों को अगर हम देखें तो नौ सौ बावन के लगभग लगभग हमें एक बोरी जो होता है आपका दस छब्बीस छब्बीस वो प्रिपरेशन हो जाएगा घर पर। और इसकी मार्केट से अगर आप कंपेयर करेंगे तो डेढ़ सौ रुपये के लगभग लगभग आपको सौ से डेढ़ सौ रुपये तक बच सकता है। अगर मार्केट में मिलता है तो आप वो ले सकते हैं और घर पे बनाना जिन क्षेत्रों में नहीं मिलता है तो वो घर पे भी बना सकते हैं, जो भी आपको उचित लगे वो कर सकते हैं। अभी आप अगर ज़्यादा उत्पादन लेते हैं और लेने की आशा रखते हैं और पूरी खादों को जानते हैं तो दस छब्बीस छब्बीस के अलावा इसको किस तरीके से उपयोग किया जा सकता है, कौन सी फसल में, तो उसके बारे में हम बात समझते हैं। और आपको इसको नहीं पता है सारे खादों के बारे में और सारी डिटेल नहीं पता है तो आप सीधा सा फंडा पकड़ लीजिए, दस छब्बीस छब्बीस कर लीजिए, बारह बत्तीस सोलह आता है वो बैलेंस है। जिन क्षेत्रों में बारह बत्तीस सोलह मिलता है उन क्षेत्रों में बारह बत्तीस सोलह खाद किया कीजिए, और जिनमें दस छब्बीस छब्बीस मिलता है तो उसमें दस छब्बीस छब्बीस किया कीजिए। तो उसके बाद आपको किसी पोटास और किसी के पे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं, और आप थोड़ा बहुत जानकारी रखते हैं तो इसको उपयोग कर सकते हैं। ये लेग्यूमिनस क्रॉपों में देखा जाए तो उसमें भी उपयोग हो सकता है। लेग्यूमिनस क्रॉप से मतलब है कि आपका सोयाबीन हो गया, अरहर हो गया, चना हो गया, मटर हो गया, ग्वार फली हो गई, मूंगफली हो गई, मूंग, उड़द, मेथी आदि इस प्रकार की जिसमें लेग्यूमिनस वो रूट्स होती है, नोट्स राइजोबियम, वो लेग्यूमिनस क्रॉप होती है, उसमें भी ये बैलेंस है, उसमें साइड इफेक्ट नहीं आते हैं। दूसरे खादों को डालेंगे तो आ सकते हैं, मतलब इसमें यूरिया अपन दे नहीं सकते हैं, अमोनियम कैल्शियम नाइट्रेट और ये तो देना ही नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार उन फसलों में भी ये बहुत उपयोगी रहेगा।
वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को दबा दें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपको मिल जाए, और शेयर करें व्हाट्सएप पर, वीडियो को लाइक जरूर किया करें ताकि हमारा साथ बने।
अगर ये कौन कौन सी फसल में कब कब डालना है तो सोयाबीन में आपको पैंतालीस दिन की अवस्था से अस्सी सत्तर अस्सी रोज़ तक आप डाल सकते हैं। जब भी आपको लगता है कि पौधों में कमी है तब आप डाल सकते हैं इसको। दूसरा, आप कपास में डालना चाहते हैं तो पचपन से अस्सी दिन तक उसमें भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपका ज्वार में यूज़ करना चाहते हैं तो पचास से सौ दिन तक आप कर सकते हैं। टमाटर में यूज़ करना चाहते हैं तो वही पचास से सौ दिन की अवधि होती है उसमें। मिर्च में करना चाहते हैं तो पचास से सौ दिन उसमें भी अवधि होती है। और बैगन में करना चाहते हैं तो उसमें भी पचास से सौ दिन होती है। प्याज में करना चाहते हैं तो चालीस से अस्सी दिन की अवधि के बीच में आप कर सकते हैं, चालीस दिन बाद उसको उपयोग कर सकते हैं। और पपीता में करना चाहते हैं तो आप सत्तर से एक सौ अस्सी दिन तक कर सकते हैं। और लहसुन में करना चाहते हैं तो चालीस से सत्तर दिन की अवधि में के बीच में कर सकते हैं। और गेहूं में करना चाहते हैं तो पैंतालीस से सत्तर दिन की अवधि के बीच में कर सकते हैं। तक उपयोग न करें। आखिरी उपयोग आपको डोज जो करना है तो आपको पोटास के साथ आपका यूरिया मिला के करना है, कुछ मात्रा यूरिया मिलाना है। और जिन पौधों की पत्तियां ज़्यादा पीली पड़ती है तो उस हिसाब से आपको यूरिया मिला लेना है। नीचे की पत्तियां पीली पड़ी, पौधे के नीचे की पत्तियां आपको देखना है कि पीली पड़ रही है क्या, तो उसमें नाइट्रोजन मिलाना है। पर कुछ ज़मीनी होते कि आखिरी तक उसमें नीचे की पत्ती या पीली नहीं पड़ती, उसमें नाइट्रोजन न दें, क्योंकि उससे कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा आखिरी में नाइट्रोजन से, ठीक है। अगर नीचे की पत्तियां पीली पड़ के गिर रही है पौधे की तो आपको नाइट्रोजन पोटास के साथ मिला के देना है। और इस, इस तरीके से इसका उपयोग करके हर फसल में आप सही साठ उत्पादन ले सकते हैं। और जिसको कुछ भी नहीं मालूम, कुछ नहीं समझता है तो दस छब्बीस छब्बीस करते रहें, बारह बत्तीस सोलह करते रहें तो संपूर्ण पोषण मिल जाएगा। खादों को ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन घंटे को दबा लें कि ताकि नोटिफिकेशन आपको तत्काल मिल जाए। तो बस इतना ही साथियों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।